दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ई श्रम कार्ड को लेकर, क्योंकि e shram card में काफ़ी पैसे आ रहे हैं। तो जिन लोगों को पैसे मिल रहे हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, बट जिनको नहीं मिल रहे हैं उनको क्या करना चाहिए ताकि उनको भी पैसे मिलने लगे। सरकार ने इन कार्ड धारकों के अकाउंट में भेजे एक हज़ार रुपये। तो अगर आपके अकाउंट में अभी तक पैसे नहीं आए हैं तो वीडियो को ध्यान से देखते रहें। यहाँ पर देख सकते हैं अमाउंट इनर इन एक हज़ार रुपये क्रेडिट। तो चलिए पूरी प्रोसेस आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है ताकि आपके पैसे जो है, अगर एक भी किस्त नहीं आए हैं तो दोनों पैसे आने लगे। तो शुरू से वीडियो को देखते रहना, स्किप मत करना दोस्तों। ये वीडियो बिल्कुल आप लोगों के लिए है और एंड तक ऐसे ट्रिक के साथ बताऊंगा कि आपका पैसा बिल्कुल आने लगेगा, एक भी रुपए आपके रुकेंगे नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे आपको e shram card बनवाना है ताकि आपका पैसा रुके ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपने अभी तक e shram card नहीं बनवाया है तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, इस तरीके से बनवाना होगा ताकि आप अपने नज़दीकी लोक सेवा केंद्र या फिर ई मित्र केंद्र या फिर सीएससी या फिर डाकघर या फिर जिसको हम जनसेवा केंद्र कहते हैं, वहाँ पर जाके आपको पंजीकरण जरूर कराना चाहिए। इससे आप घर बैठे ऑनलाइन भी कर सकते हैं। लेकिन आपको बता दें, आप खुद करेंगे तो हो सकता है आपसे गलती हो जाए, तो 10-20 रुपये लगता है, आप जाकर दुकान पे ज़रूर करवाइएगा। ये आपको दिख रहा है e shram dot G O V dot in की वेबसाइट, जहां पर आप खुद कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात आती है किन लोगों को जो है मिलेंगी अगली किस्त। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ-साफ लिखा है आदेश आपका कि e shram card योजना के तहत सरकार हर महीने पाँच सौ रुपये सीधे मजदूरों के खाते में डाल रही है। अब ई श्रम योजना की अगली जो किस्त है मार्च में मिल सकती है, लेकिन योजना के अनुसार इसका लाभ उन्हीं श्रमिकों को मिलेगा जिन्होंने अब तक ई श्रम विभाग में किसी भी योजना का लाभ नहीं लिया है। आपको बात समझ में आ गई होगी कि अगर आपका कोई और पेंशन वगैरह नहीं आता ई श्रम से तो आपको ज़रूर मिलेगा। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात जो है दोस्तों वो आपको समझने वाली है कि e shram card योजना का लाभ असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को दिया जा रहा है। सरकार द्वारा e shram card धारकों के बैंक खाते में एक हज़ार रुपये की पहली किस्त भेज दी गई है और अब जो है इस किस्त का लाभ उन्हें कार्ड धारकों को दिया जाएगा। जिन्होंने श्रम पोर्टल पर 31 दिसंबर से पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराया था उन सभी के खाते में पहला किस्त आ चुका है। अब यहाँ पर बात आती है जिन्होंने बाद में कराया है तो उनका क्या होगा, तो उन सभी को मार्च तक पैसा मिलेगा। और एक काम और आप लोग करना, जो मैंने आपको बताया था कि ट्रिक बताऊंगा, वो ट्रिक ये है कि आप सभी अपने खाते में आधार कार्ड ज़रूर लिंक करवा लीजिएगा बैंक में जाके, आपका एक भी रुपये ही नहीं रुकेगा और आपके खाते में आ जाएगा। उम्मीद करता हूं कि सभी भाई जो भी वीडियो को देख रहे हैं सभी बात समझ गए होंगे।
अगर कोई दिक्कत होगी तो वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी महत्वपूर्ण सूचना आए उसे आप जान पाएँ। तो जय हिंद, वंदे मातरम।